हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। ये प्रेजेंट Perfect Tense के सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में इस वीडियो में तरतीब से बताऊंगा। फ्रेंड्स, इससे पहले मैं affirmative, negative, first type interrogative के बारे में तरतीब से बता चुका हूँ। ये सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस की वीडियो है। देखिए, सबसे पहले इसकी पहचान देख लेते हैं कि पहचान वही रहेगी जो अफर्मेटिव में हमने बताया है, सेकेंड टाइप में भी वही है और फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव की पहचान भी वही है और सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव की भी पहचान की, सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस की भी पहचान वही रहेगी। बस सिर्फ स्ट्रक्चर इसके चेंज हो जाते हैं, टेंस के मुताबिक स्ट्रक्चर इसके तब्दील होते रहते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है हमारा सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस का, सबसे पहले इस सेंटेंस के अंदर क्वेश्चन वर्ड यानी डब्ल्यू एच टाइप जिसको कहते हैं उसको क्वेश्चन वर्ड भी कहा जाता है। उसके बाद में हैज़ या हैव, हैज़ या हैव के बाद में सब्जेक्ट रखा जाएगा, उसके बाद नॉट होगा तो नॉट लगा दिया जाएगा, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद अदर वर्ड। देखिए हैज़ या हैव का ये मसला है कि यहाँ पर देखिए हैज़, अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर नंबर का होगा तो हैज़ का प्रयोग किया जाएगा और सब्जेक्ट अगर हमारा प्लूरल नंबर का होगा तो हैव का प्रयोग किया जाएगा। और उसके बाद अगर हिंदी के वाक्य में नहीं शब्द का जिक्र किया गया है तो इंग्लिश का ट्रांसलेट करते वक्त सब्जेक्ट के बाद में नॉट का प्रयोग कर दिया जाएगा और उसके बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करके अदर वर्ड का प्रयोग कर दिया जाएगा। और अगर हिंदी वाक्य के बीच में नहीं शब्द का जिक्र नहीं किया गया है तो ट्रांसलेट करते वक्त सब्जेक्ट के बाद में नॉट का प्रयोग नहीं किया जाएगा, सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हुए अदर वर्ड कर, को रख दिया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अब नंबर एक देखते हैं ज़रा, तुमने खाना क्यों नहीं खाया है, ठीक है। अब यहाँ पर इस सेंटेंस के अंदर देखते हैं ज़रा, इसमें क्वेश्चन वर्ड हमारा क्या है, हो क्यों, इसको हम क्वेश्चन वर्ड मानेंगे, ये डब्ल्यू एच टाइप है ये, और इसको सबसे पहले अव्वल वक्त इसको लिखेंगे, उसके बाद में हैज़ या हैव का प्रयोग करेंगे। अब देखिए यहाँ पर why have you not eaten food, ठीक है। अब यहाँ पर व्हाई को इसलिए किया लिखा गया क्योंकि यह क्वेश्चन वर्ड है हमारा, और हैव का इसलिए यहाँ पर प्रयोग किया गया क्योंकि सब्जेक्ट हमारा you plural number का है और इसके पहले हैव का प्रयोग किया गया है। अगर इस जगह पर यू की जगह पर हमारा कोई सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट होता तो हैव के जगह पर हैज़ का प्रयोग किया जाता, और यहाँ पर प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट होने के कारण यहाँ पर हैव का प्रयोग किया गया है। और हिंदी वाक्य में देखें नहीं शब्द का जिक्र किया गया है, इसलिए यहाँ पर सब्जेक्ट के बाद नॉट का प्रयोग कर दिया गया है। फिर उसके बाद में वर्ब की third form plus other word का प्रयोग कर दिया गया है। नंबर दो देखते हैं, तुम वहाँ क्यों नहीं गए हो। यहाँ पर भी सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड का जिक्र किया गया है, उसके बाद में हैव प्लस सब्जेक्ट यानी you, subject हमारा यू है, प्लूरल नंबर में आता है और नहीं शब्द का जिक्र किया गया इसलिए नॉट लगा दिया गया है। वर्ब की थर्ड फॉर्म गॉन देयर, तुम वहाँ क्यों नहीं गए हो, why have not gone there. देखिए फ्रेंड्स, अब there, there means होता है वहाँ। अब उसके बाद नंबर तीन पर एग्जाम्पल देखते हैं ज़रा। तुम आज स्कूल क्यों नहीं गए, तुम आज स्कूल क्यों नहीं आए हो, ठीक है। अब इस सेंटेंस के अंदर भी सबसे पहले हम क्वेश्चन वर्ड रखेंगे। इसमें क्वेश्चन वर्ड हमारा है why, why have you not come to school today. देखिए फिर इसमें सब्जेक्ट हमारा यू आया है, ये प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है इसलिए इसके पहले हैव का प्रयोग कर दिया गया है। Why have you not come to school today, ठीक है। और ये कम, कम केम कम, ये कम ये भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और थर्ड फॉर्म एक जैसी है, इसकी सेकेंड फॉर्म केम होता है बस। नंबर चार पर एग्जांपल देखते हैं ज़रा, फोर नंबर, अध्यापक जी आज स्कूल क्यों नहीं आए हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर भी सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड लिखेंगे व्हाई, उसके बाद में हैज़ का प्रयोग कर दिया गया है। यहाँ पर हैज़ का प्रयोग इसलिए किया गया है क्योंकि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर नंबर का है। The teacher जो लिखा हुआ है, टीचर हमारा सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है, इसलिए इसके पहले हैज़ का प्रयोग किया गया है। Why has the teacher not come to school today, अध्यापक जी आज स्कूल क्यों नहीं आए हैं। Why has the teacher not come to school today. देखिए यहाँ पर भी कम, ये कम फर्स्ट फॉर्म है और थर्ड फॉर्म भी है। इसकी जो सेकंड फॉर्म होती है वो केम होती है, बाकी फर्स्ट और थर्ड सेम है। नंबर फाइव देखते हैं ज़रा एग्जाम्पल, तुम्हारा भाई आज इस मैच खेलने क्यों नहीं गया है। देखिए इस सब्जेक्ट के, इस हिंदी वाक्य के बीच में सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा सब्जेक्ट कौन सा है। देखिए तुम्हारा भाई ये जो लिखा हुआ है ये सब्जेक्ट है हमारा, ठीक है, और ये सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है, इसलिए इसके पहले हैज़ का प्रयोग कर दिया गया है। देखिए यहाँ पर क्यों, तो क्यों के लिए व्हाई का प्रयोग किया गया, उसके बाद में हैज़, हैज़ योर ब्रदर। देखिए योर ब्रदर ये पूरा सब्जेक्ट है और सिंगुलर सब्जेक्ट माना जाएगा, इसलिए इसके पहले हैज़ का प्रयोग कर दिया गया है और सब्जेक्ट के बाद में नॉट का प्रयोग कर दिया गया है। फिर चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो, इसका इफेक्ट यानी इसका असर इस वर्ब की फॉर्म के ऊपर नहीं पड़ता है, चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो या प्लूरल हो, दोनों किस्म के कर्ताओं के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाएगा। देखिए why has your brother not gone to play cricket, तुम्हारा भाई आज मैच खेलने क्यों नहीं गया है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर टुडे लगा, ये यहाँ पर लगा दिया जाएगा, why has your brother not gone to play cricket today, ठीक है, यहाँ पर टुडे लिख दिया जाएगा। फिर उसके बाद में तुम आज लखनऊ क्यों नहीं गए हो, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ज़रा, why have you not gone to Lucknow. अब यहाँ पर यू हमारा प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है, इसलिए इसके पहले हैव का प्रयोग कर दिया गया है। हिंदी वाक्य के बीच में नहीं शब्द का जिक्र किया गया है, इसलिए सब्जेक्ट के बाद में नॉट का प्रयोग कर दिया गया है। ठीक है, why have you not gone to Lucknow. फिर उसके बाद नंबर सात देखते हैं ज़रा, तुम्हारा भाई आज लखनऊ क्यों नहीं गया है। देखिए यहाँ पर हिंदी वाक्य के बीच में नहीं शब्द का जिक्र किया गया है, इसलिए यहाँ पर सब्जेक्ट के बाद में नॉट का प्रयोग कर दिया गया है। यानी तुम्हारा भाई आज लखनऊ क्यों नहीं गया है, why has your brother not gone to Lucknow. अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हैज़ का प्रयोग इसलिए किया गया है, योर ब्रदर, योर ब्रदर ये सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है, इसलिए इसके पहले हैज़ का प्रयोग कर दिया गया है। और यहाँ पर नहीं शब्द का प्रयोग किया गया, इसलिए यहाँ पर नॉट लगा दिया गया है। वर्ब की third form plus other word. तुम्हारा भाई आज लखनऊ क्यों नहीं गया है, why has your brother not gone to Lucknow today. Friends, इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। Thanks watching for my video.